असलाम आलेकुम व्यूवर्स बीके मेगा इंटरेटेन्मेंट की एक और वीडियो में खुशामदी कुछ देर तो रुक जाओ बरसात के बहाने नूर जहां की अवाज में गया ये गीत जब भी कोई शक्स सुनता है तो एक ही चेहरा जहन में आता है जो के खुबसूरत अदकारा बिंदिया का है ये मुश्कुराता चेहरा पाकिस्तानी स्क्रीन और टेलिवीजन और स्टेज हर सू नजर आया बिंदिया को उनकी शकलो सुबात के सबब भारती फिल्म स्टार रेखा से इस दश्बी देते हुए पाकिस्तानी रेखा भी कहा जाता है लेकिन सच तो ये है के बिंदिया ने अपनी मेहनत से एक मुन्फरित पहचान काईम की हलाके जब उनकी पेशा वराना जिंदगी का आगाज हुआ तो उन्हें अंदाजा भी नहीं था के वो फिल्मों में काम करेंगी वो पहली दफ़ा एक न्यूस कास्टर के तोर पर पी टीवी की स्क्रीन पर नमुदार हुई इसके बाद वो शोबीज की तरफ आई आपने बहुत ज़दा फिल्मों में काम नहीं किया लेकिन जितना काम किया बहुत ही मेयारी किया यही वज़ा है कि लोग आज भी उन्हें याद करते हैं उनकी शोहरत का एक सबब उनकी नीजी जिन्दगी के दिल्चस्प उतार चड़ाओ और उनकी आज़ाद ख्याली भी थी जिसके सबब वो अक्सर खबरों में रहती लेकिन अब एक अर्सा गुजर चुका है टीवी और परदा स्क्रीन की जीनत बिंदिया गुमनामी भरी जिन्दगी गुजार रही है बिंदिया का तालुक कलकता के एक मुसल्मान गहराने से था उनके वालिद हिंदो लेकिन उनकी वालदा मुसल्मान थी ताहम उनके वालिद ने अपने खांदान से कते तालुक करके इसलाम कबूल कर लिया और क्याम पाकिस्तान के बाद लहौर आ गए बिंदिया की पिदाइश लहौर में ही हुई बिंदिया का इसलामी नाम रुबीना है लेकिन वो हमेशा बिंदिया के नाम से ही पुकारी गई उनकी परवरिश कदरे सक्त मौहौल में हुई जहां उनकी तालीम और तरभियत पर खासी तवज्जो दी गई बिंदिया एक महजब और पड़े लिके गिराने से तालुक रखती थी बिंदिया के दोनों भाई हकूमत पाकिस्तान में अच्छे अहुदों पर फायज रहे बिंदिया ने भी M.A. इंगलिश तक तालीम हासिल की उनके केरियर का आगाज P.T.V. पर एक इंगलिश न्यूस कास्टर के तौर पर हुआ जो के उस दोर में एक बहुत बड़ी बात थी इसके बाद जल्द ही वो थेटर में काम करने लगी और वहां से रास्ता फिल्म इंडस्टरी के तरफ भी निकल गया बिंदिया की पहली फिल्म यादो की बारात थी जो के 1977 में रेलीज हुई ये एक उर्दो फिल्म थी और इसके हीरो आसिफ खान थे इसके लावा उन्हें बहुत सी फिल्मों में काम किया जिन में से बेगम जान, बेहन भाई, आवाज, वादे की दंजीर, पाकीजा जैसी फिल्में शामिल है बिंदिया ने 10 साल फिल्म इंडस्ट्री में काम किया इस दुरान उन्हें बहुत बड़े स्टार्ज और ब्लॉक बस्टर फिल्म्स में काम करने का मौका मिला फिल्मों से जादा पेचान उन्हें टेली विजिन ड्रामों से मिली उन्हें एक काम्याब अदाकारा तसवर किया जाता है लेकिन दूसरी तरफ नीजी जिन्दगी में उन्हें कई नकाम्या देखनी पड़ी उनकी शादी इंडस्ट्री में कदम रखने से पहले ही एक उर्दनी पाइलिट से हो गई थी ये शादी कुछ सालों तक बहुत काम्याब रही लेकिन इसके बाद उनके शोहर उर्दन वापस चले गए और ये शादी तूट गई इस शादी से उनका एक बेटा जाहन जेब पैदा हुआ बिंदिया ने इस शादी के तूटने के बाद पाकिस्तानी अधाकार असद नजीर से शादी की शादी के बाद बिंदिया असद के साथ अमेरिका शिफ्ट हो गई जहां उनका बेटा जिर तालीम था लेकिन ये शादी भी ज़्यादा देर ना चल सकी बिंदिया की तीसरी शादी 2013 में पाकिस्तानी नियाद अमरीकी डॉक्टर जफर इबराहीम से हुई बिंदिया अपने तीसरे शोहर के साथ अमेरिका में ही मुकीम है उनके पास पाकिस्तानी शहरियत के साथ साथ अमरीकी शहरियत भी है वो अब भी पाकिस्तान आती रहती है और मुक्तलिफ ड्रामों में अदाकारी और टेलिवीजन प्रोग्राम्स में इंटर्व्यू भी देती हुई नजर आती रहती है उनका फिल्मी केरियर तो चंद एक गीतों के सबब बड़ी हद तक फरामोश कर दिया गया है लेकिन उनका सेलेवरिटी स्टेटस बरकरार है वो अपने काम के अलावा अपनी जिन्दा दिल, शक्सियत, अपने मुन्फरिद अद्दाज और अपने खुले डुले अंदाज गुफ्तकू से भी जानी जाती है उनके बारे में मशूर है कि जो बात उनके दिल में हो वो ही जुबान पर होती है आमीन तो दोस्तों, आज के लिए PKMega Entertainment की तरफ से इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें कमेंट में अपनी राय देना मत भूले और हमारे चैनल PKMega Entertainment को सबस्क्राइब करें शुक्रिया, अलाहाफिज